हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि अगर आपने किसी भी पर्सन्स को इनवॉइस इशू किया और उस इनवॉइस में आपने जो रेट की बात हुई थी उससे ज़्यादा का रेट आपने चार्ज कर लिया। अब सर सामने वाली पार्टी बोलती है कि सर इतना कम अमाउंट मुझे आपको पे करना है, तो आप एक काम करिए, मुझे credit note दे दीजिए। That means कि अमाउंट डिफरेंस का credit note कैसे इश्यू करते हैं, ये आज हम इस वीडियो के अंदर डिटेल में डिस्कस करते हैं। हमने प्रीवियस में एक पार्टी को गुड्स सप्लाई किया था, उसमें जो भी हमने इनवॉइस रेज किया था वो इनवॉइस सर था आपका ये। सेल्स पार्टी में जाएंगे, सेल्स अकाउंट, और यहाँ पर सर ये इनवॉइस था और इस इनवॉइस में हमने 61.45 के हिसाब से हमने उनसे अमाउंट चार्ज किया था। अब वो बोलते हैं कि सर 43,000 रुपीज़ का हमें credit note दीजिए, 43,000 रुपीज़ का यहाँ पर डिफरेंसेस आ रहा है, तो उसका आप मुझे credit note दे दीजिए। अब credit note कैसे इश्यू किया जाता है, सिर्फ difference amount का, अभी यहाँ पर गुड्स रिटर्न नहीं हो रहा है, सिर्फ difference amount का हमें credit note देना है। तो उसके लिए सर हमें जाना है वाउचर में, वाउचर्स में हमें जाना है sir other vouchers, other vouchers में आपको credit note के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, पार्टी नेम आपको लिखना है सर, जैसे हमारी पार्टी नेम है संजय हार्डवेयर। अब यहाँ पर सर आपको ओरिजिनल इनवॉइस नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है, तो ओरिजिनल इनवॉइस नंबर सर आपका है 62, जो भी आपका ओरिजिनल इनवॉइस नंबर है वो आपको एंटर करना है, और डेट एंटर करनी है सर, डेट है 15 मार्च सितंबर 2024। इसके बाद पार्टी डिटेल्स का ऑप्शन आएगा, उसको आपको यस करना है। इसके बाद अगर आपका इंटरस्टेट है तो इंटरस्टेट सेल्स 18%। अब जो भी गुड्स था उस गुड्स का आपको नाम लिखना है सर, गुड्स का नाम आपको जरूर लिखना है, लेकिन यहां पर आपको क्वांटिटी इंटर नहीं करनी है, आपको सिंपल यहां पर अमाउंट इंटर करना है। अब जो अमाउंट है वो है सर 43,500 रुपीज, और वो भी इंक्लूडिंग जीएसटी है, और उस पर 18% के जीएसटी परसेंट के हिसाब से हमने प्रीवियस में जीएसटी उनसे चार्ज किया था। अब क्रेडिट नोट्स का सिंपल सा मतलब होता है कि सर इतना अमाउंट हमारा कम हो जाएगा, हमको कम टैक्स पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पर इंक्लूडिंग जीएसटी है 43,500, तो हमें एक्सक्लूडिंग अमाउंट आपको यहाँ पर एंटर करना है। तो उसके लिए हम एल्ट के साथ में की प्रेस करते हुए कैलकुलेटर को ओपन करेंगे। 43,500 into 100 divided by 118, क्योंकि ये जो अमाउंट है 43,500 ये 118% का अमाउंट है, क्योंकि इसमें 18% आपका जीएसटी इंक्लूड है। तो यहाँ पर अगर आप इंटर प्रेस करेंगे तो ये जो अमाउंट है आपका 36,864, ये आपका बेसिक वैल्यू आ गया। अब इस पर आपको टैक्स चार्ज करना है, आउटपुट आईजीएसटी 18% 6635। अब यहां पर अगर आप चेक करेंगे अगर आप यहाँ पर चेक करेंगे तो वो अमाउंट आपका यहाँ पर आ जाएगा सर 43,500। अब आपको यहाँ पर प्रोवाइड जीएसटी डिटेल्स के ऑप्शन को यस करना है। जैसे आप यस करेंगे यहाँ पर आपके बहुत सारे ऑप्शंस हैं, उस ऑप्शंस में आपको करेक्शन इन इनवॉइस पर आपको क्लिक करना है। बायर debit note, अगर उन्होंने debit note इश्यू किया हुआ है तो वो डिटेल्स आप यहाँ पे इंटर कर सकते हैं। और इसको क्या करना है सर, सेव कर देना है। जैसे ही आप इसे सेव करेंगे यह आपके GSTR 1 के अंदर शो होगा। GSTR 1 के अंदर आपको जाना है सर डिस्प्ले मोर रिपोर्ट में, और स्टेटरी रिपोर्ट्स में जाएंगे, डिटेल रिपोर्ट और GSTR 1 में जाएंगे। GSTR 1 के अंदर आप पीरियड सेलेक्ट करेंगे सर, जैसे हमने अक्टूबर मंथ में इनवॉइस credit note दिया हुआ है तो यहाँ पर हम डेट चेंज करेंगे 31/10/2024। तो यहाँ पर सर आपका आ जाएगा ये जो अमाउंट है ये क्रेडिट और debit note registered B2B वाला 36,864 और 66। अगर टोटल सेल्स आपका सर 873 है उसमें 43,500 आपका माइनस हो जाएगा, तो नेट सेल आपका आ जाएगा सर 8,30,258। तो इस तरह से अगर आप किसी भी पार्टी को difference amount का credit note इश्यू कर रहे हैं तो आप इस तरह से कर सकते हैं। एज वेल एज अगर आपको किसी भी पार्टी का debit note इश्यू करना है तो भी आप इसी तरह से करेंगे, पार्टी का नेम लिखेंगे वहां पे, और अगर credit note अगर उन्होंने इश्यू कर दिया हुआ है तो credit note की डिटेल्स वहां पर डालेंगे, ओरिजिनल इनवॉइस नंबर डालेंगे और यहाँ पर आप जो भी प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट सेलेक्ट करेंगे और अमाउंट एंटर करेंगे। तो credit note और debit note दोनों सेम तरीके से, बस उसके जो वाउचर्स है वो अलग है। तो अब यहाँ पर सर हमने ये debit note credit note हमने इशू कर दिया। अब इसका प्रिंट देना है, प्रिंट दे दीजिए और पार्टी को आप सेंड कर दीजिए। तो इस तरह से जब भी आपको कोई difference amount का credit note इशू करना है तो आप इस तरह से कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना, नेक्स्ट क्लास में हम फिर मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए thank you so much.